मेरे सहयोगी सनुज हमारे साथ बने हुए हैं। सनुज, जरा बात करिए लोगों से और जानिए कि अब जब चुनाव बहुत ज्यादा नजदीक आ गया है, पोलिंग इनको करनी है, वोटिंग देनी है, क्या कह रहा है इनका?
देखिए, वोटिंग को लेकर तो उत्साहित है, कहना है कि वोट हमारी कीमती है और हम सरकार चुनेंगे। सबके अलग अलग मत है। कुछ और लोग हैं, अभी आपने देखा कि जो Bjp के लोग हैं उनसे भी बात हो गई, समाजवादी पार्टी के उनसे बात हो गई, आपस में नारेबाजी इन लोगों ने शुरू कर दिया। लेकिन देखिए, कांग्रेस की अगर बात ना की जाए तो बात अधूरी सी लगती है। कांग्रेस के नेता भी हैं, उनसे भी हम बात कर लेते हैं, जरा उनसे जानेंगे। आप ये बताइए, समाजवादी पार्टी की आपने बात सुनी, समाजवादी पार्टी की आपने बात सुनी, Bjp की आपने बात सुनी, कांग्रेस का बताइए क्या लग रहा है?
कांग्रेस King Maker के भूमिका में रहेगी इस बार चुनाव में। और मेरा ये कहना है कि रही बात Bjp के विकास की और समाजवादी के विकास की, मैं इस 5 साल Bjp के विकास की बात कर लूं तो ये तो अभी बारिश में पोलिंग बूथ पे इतनी कीचड़ कि वहां जनता वोट डालने तक नहीं जा पा रही है, ये उनका विकास है। और आज तक नहीं, आज तक समाजवादी
एक है योगी की नहीं, कानून व्यवस्था बहुत बढ़िया है, कैसे मानने के नहीं है।
आऊंगा आपके पास आऊंगा एक मिनट।
रामलला को
बेटी बचाओ या बेटी पढ़ाओ का नारा देते हैं, इनके यहाँ सबसे ज्यादा बलात्कार हुए, महिला सुरक्षित नहीं है। आप ये बताओ कहाँ हाथरस का कांड देखो, हाथरस का कांड देखो आप, आपके सुनो, आपने चिलगोजे
जला दिया, हाथरस के अंदर जिंदा जला दिया।
बात देखिए, बात रखिए पर संयम से रखिए।
आप चिल्लाने के, आपका आकार, आप चिल्लाने के अलावा कोई काम नहीं कर सकते हैं। कोई विकास का काम नहीं हुआ है, कोई विकास का काम नहीं हुआ है, सिर्फ हिंदू मुस्लिम की राजनीति सेकी जा रही है। लेकिन इस बार आधी हमारी माननीय प्रियंका जी ने आधी आबादी को चुनाव में अपनी तरफ कर लिया है। लड़की हूं लड़ सकती हूं का नारा पूरे प्रदेश में गूंज रहा है और ये आधी आबादी अपनी सुरक्षा,
आप क्या क्यों गुस्से में उतना बताइए।
पंजाब में दिखाते हैं लड़की लड़की लड़ सकती हूँ, यहाँ पर 40%, पंजाब में नहीं दे रहे 60 सीट है। अरे यूपी का हर जगह दिखाओ ना फिर।
इनके पास मुद्दे ही नहीं है। देखो, इनके पास मुद्दे नहीं है। ये यूपी के चुनाव में पंजाब की बात करते हैं और पंजाब के चुनाव में पाकिस्तान की बात करते हैं, इनके पास मुद्दा ही नहीं है। कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद।
नहीं, देखिए देखिए देखिए, सुनिए, मैं आपके पास आ रहा हूँ, मेरी एक बात सुनिए। देखिए, आराम से संयम से, आपकी भी बात सुनूंगा, आपके पास भी आऊंगा, सब अपनी बात करिए लेकिन संयम से कहिए। आप बताइए, लाल टोपी लगा रखी है, प्रधानमंत्री तो उसे खतरा बताते हैं, पहले टोपी की बात बता दीजिए।
मैं ये बात कहना चाह रहा हूँ, ये टोपी हर आदमी के अंदर लाल रंग बह रहा है और उससे ही गर्मी है, और जो हमारे हाँ ये क्रांति का प्रतीक है। और इस प्रदेश में इस चुनाव में एक क्रांति होने वाली है। आप देखेंगे 10 तारीख में निर्णायक चुनाव होने जा रहा है। और मैं आपको रही बात सहारनपुर की बता दूं, पार्टियां 3 मुद्दों पर चुनाव लड़ती हैं। इनका आप देख लिए, हमारे नेताजी नेताजी का विकास, रोजगार और आप शिक्षा, इसके ऊपर हम बात करते हैं। रोजगार अभी आप इनसे पूछ लीजिए, इन पर आंकड़े नहीं होंगे, लेकिन हमारे नेताजी ने कहा है कि रोजगार।
अच्छा, आप एक बात सुन लीजिए, आप मेरी एक बात सुन लीजिए, मैं उनकी बात सुन रहा हूँ, आपके पहले आप क्या
जी बिल्कुल, देखिए सनुज, तमाम जो राजनीतिक दल हैं उनके अपने अपने दावे हैं और अपने अपने दावों के मुताबिक ही अपनी जीत का जो आश्वासन है उनके अंदर है और अपने जीत का दम वो भरते हुए नजर आ भी रहे हैं। शुक्रिया आपका सनुज हमारे साथ जुड़ने के लिए और लोगों से बातचीत करने के लिए, मिजाज हमें बताने के लिए।